देखो बच्चे यहां पर question है कि the diameter of moon is approximately one-fourth the diameter of earth मतलब क्या है कि moon का diameter है एक चौथा ही है suppose करो let the diameter of moon मैंने moon का diameter d ले लिया ठीक है तो देखो बच्चे इस question के हिसाब से diameter of earth कितना हो जाएगा इसका four times हो जाएगा ठीक है simple अब तुम्हें surface area के जो है ratios चाहिए तो देखो surface area का formula क्या होता है four pi r square ठीक है तुम्हें कह सकती हूं surface area of इसको तुम denote कर लो moon से divided by surface area of earth ठीक है कितना हो जाएगा बच्चो four pi r की जगा क्या लखोगे अच्छा sorry क्या करोगे यहां पर यह radius में given है यह तुम्हें अपास diameter है ठीक है तो हम इसको क्या कह सकते हैं बच्चो यह कितना हो जाएगा अच्छ इसको भी divided by 2 यह हो जाएगा 2D ठीक है clear सही है चलो अब हम निकालते हैं दोनों का surface area ठीक है surface area of moon divided by surface area of earth यह कितना हो जाएगा 4 pi इसको erase करती हूँ R square यहां पर R क्या है बच्चो D by 2 ठीक है यहां पर देखो earth का क्या हो जाएगा 4 pi 2D का square ठीक है तो देखो 4 pi से 4 pi cancel हो गया ठीक है अब यह कितना हो जाएगा D square यह 4 है इसको मैं 2 है 2 का square 4 नीचे ले लेती हूँ मैं ठीक है यह कितना है बच्चो 2D का square मतला 2 2s of 4 into D का square ठीक है D square से D square cancel यह कितना हो जाएगा 1 is to 16 ठीक है समझ में आया अराम से ठीक है क्या करा diameter ले लो पहले तुम दोनों का मून का मैंने D ले लिया अर्थ का 4D होगे उसको 4 टाइमस ठीक रेडियस निकालो फिर अर्थ मून का रेडियस D by 2 अर्थ का रेडियस 4D by 2 ठीक है सही है तुम यहां से जब रेडियस लोगे लिए the answer is 1 is to 16 अब आजाओ इसके next question पर क्वर्श करें